हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Trains and Travel. बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरी चैनल पर। और अगर अभी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए, साथ ही बेल आइकन जरूर दबा दीजिए ताकि कोई भी नया वीडियो जब भी Trains and Travel पर मैं अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन, उसका मैसेज आप तक सबसे पहले पहुंच जाए और आप मेरा कोई भी वीडियो मिस ना करें। तो गोमती नगर स्टेशन में, लखनऊ के गोमती नगर स्टेशन में अब वॉशिंग लाइन जो है, वॉशिंग पिट लाइन बनके तैयार हो गई है लगभग, और महीने भर में ये कमीशन शायद महीना डेढ़ महीने में हो जाएगी। और फिर यहां से जैसे कि रेलवे की योजना है, लंबी दूरी की रेलगाड़ियां चलाने की जो योजना है, गोमती नगर टर्मिनल से इसको डेवलप किया जा रहा है। ये पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी का सपना था, ड्रीम प्रोजेक्ट उनका। तो इस पर अब रेलवे जुट गया है और समय तो काफी बीत गया है, तो अब लग रहा है कार्य में तेजी आई है। और अगली सरकार जब तक बनेगी, नई सरकार में अब लोकसभा चुनाव होने वाले हैं, आचार संहिता लग गई है, फिर इसको बजट और मिलेगा और काम गोमती नगर स्टेशन का तेज हो जाएगा। तो गोमती नगर स्टेशन की इस वॉशिंग लाइन का वीडियो भेजा है Abhishek Dubey और Abhinandan Awasthi ने, दोनों युवा Rail Fans हैं। तो चलिए एक नजर डाल लेते हैं इस वीडियो पर। यह है लखनऊ स्थित गोमती नगर स्टेशन की नई वॉशिंग लाइन, जहां पर लंबी दूरी की रेलगाड़ियों का रख रखाव होगा, उनकी साफ सफाई की जाएगी और यहीं से फिर जो भविष्य में भारतीय रेल की पूर्वोत्तर रेलवे डिवीजन एनईआर की जो योजना है कि लंबी दूरी की रेलगाड़ियां चलाई जाएं और गोमती नगर को जो टर्मिनल के रूप में अब विकसित किया जा रहा है, उसका उद्देश्य यही है कि यहां से रेलगाड़ियां चलाई जा सके ताकि जो मुख्य चारबाग स्टेशन है उसका दबाव कम हो। जैसे कि अभी कुछ रेलगाड़ियां लखनऊ जंक्शन से ऐशबाग शिफ्ट करी गई, तो उसी प्रकार भविष्य में जब नई रेलगाड़ियां चलाई जाएंगी, इंट्रोड्यूस होंगी, तेजस है, हमसफर है या और भी जो सुपरफास्ट ट्रेन्स हैं, एक्सप्रेस ट्रेन्स हैं, तो उनको गोमती नगर स्टेशन से चलाने का जो अब एक योजना है आगे भविष्य में, तो गोमती नगर स्टेशन पर जब प्लेटफॉर्म बढ़ाए जा रहे हैं तो साथ ही साथ रख रखाव के लिए ये वॉशिंग लाइन देखिए, वॉशिंग पिट लाइन तैयार कर ली गई है यहां पर, और एलईडी लाइट्स वगैरह देखिए लगी हुई हैं। ये देखिए एलईडी लाइट, और किस प्रकार से देखिए ट्रैक को जो washing line होती है किस प्रकार से उसको बनाया जाता है ताकि कोच के नीचे भी जा करके मेंटेनेंस साफ सफाई की जा सके। और ट्रैक देखिए किस प्रकार से ऊपर एलिवेशन उसमें होता है और नीचे उतरने की जगह होती है जहां पर साफ सफाई की जा सके। ये देखिए washing line Gomti Nagar station के पास ये बनी है। और यहां पर भविष्य में जब रेलगाड़ियां बढ़ेंगी और गोमती नगर टर्मिनल से चलाई जाएंगी तो उनका रख रखाव, उनकी साफ सफाई यहीं पर होगी, इसी washing line पर। तो ये washing line लगभग तैयार कर ली गई है और बहुत तेजी से काम चल रहा है यहाँ पर। और जैसे ही नई सरकार बनेगी, चुनाव के बाद और बजट सैंक्शन होगा, तो उम्मीद है कि कार्य में फिर तेजी आएगी। ये देखिए यहाँ से, ये नीचे से आपको हम दिखा रहे हैं दृश्य washing line का, देखिए। और यहां से फिर आप बाहर निकल के ये देखिए लोहे की ये सीढ़ियां हैं यहाँ पर, जिससे ऊपर आप जो यहाँ पर काम करेंगे वर्कर्स, इससे फिर आप ऊपर प्लेटफॉर्म पर, जो मेन प्लेटफॉर्म है washing line का, उस पर चढ़ के आप आ जाएंगे। और ये देखिए जो दूसरा ट्रैक आपको दिख रहा है, ये डबल ट्रैक अभी होगा मल्हौर से डालीगंज तक, उसका काम चल रहा है और उसमें भी अब तेजी आएगी। और नए वित्तीय वर्ष से अप्रैल से मुझे लगता है इसमें भी तेजी आ जाएगी काम में। और ये दोहरीकरण जो है डालीगंज जंक्शन से मल्हौर तक, ये भी अगले एक वर्ष में पूरा कर लिया जाएगा। ये देखिए पैसेंजर गाड़ी आ रही है। ये पीछे गोमती नगर की जो कॉलोनी है, रिहायशी इलाका, उसके अपार्टमेंट्स आपको दिख रहे होंगे। और साइड में यहाँ पे साथ में ये देखिए कंस्ट्रक्शन अभी चल रहा है और रूम्स वगैरह बन रहे हैं। मुझे लगता है कि जब डबल लाइन होगी तो ये बिल्डिंग जो है उसी डबल लाइन के उसमें पैनल रूम वगैरह के उसमें भी शायद काम आए और यहाँ पर इसको बनाया जाए।
या हो सकता है यहाँ पर सिर्फ वॉशिंग का ही रहे, क्योंकि अभी जब काम शुरू होगा तो स्थिति स्पष्ट होगी कि पैनल रूम नया, जब डबल लाइन होती तो पैनल रूम बिल्कुल कंट्रोल रूम नया बनता है, जैसे डालीगंज जंक्शन में भी बना था, पुराना कंट्रोल रूम फिर तोड़ा गया और शिफ्ट हो गया वो। तो यहाँ पर भी इस तरीके से अगर डबल लाइन बनेगी तो ये जो बिल्डिंग तैयार हो रही है तो वॉशिंग के अलावा मुझे लगता है जो इतनी बड़ी बिल्डिंग बन रही है इसमें आगे भविष्य में हो सकता है जब ये दोहरीकरण होगा, देखिए स्लीपर्स वगैरह भी यहाँ पड़े हैं, तो जब ये डबल लाइन होगी तो उसका हो सकता है आगे निकट भविष्य में फिर पैनल रूम यहाँ पर आ जाए और यहाँ से रेलगाड़ियों को गोमती नगर मुख्य जो बिल्डिंग है उसका संचालन यहाँ पर, यहाँ से किया जाए, उसको संचालित। ये देखिए किस प्रकार से खूबसूरत स्ट्रक्चर खड़ा हो रहा है, इसके ऊपर फिर टीन शेड वगैरह सब लगेगा। तो काम चल रहा है यहाँ पर और लगभग महीना डेढ़ महीना में ये देखिए मशीन्स काम कर रही हैं, महीना डेढ़ महीने में ये कमीशन हो जाएगा।